हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com/hinditechtuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना, वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक अच्छे browser के बारे में बताता हूँ। देखिए, आप ucbrowser का इस्तेमाल करते होंगे, गूगल क्रोम का इस्तेमाल कर सक करते होंगे, पर देखिए एक आपको browser मिलता है पुफिन नाम का, ठीक है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देता हूं, आप वहां से download कर सकते हो। एक्चुअली मैं ये पेड वर्जन download कर चुका हूं, ठीक है। तो पेड वर्जन किस तरह download करते हैं मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था ना, उसका इस्तेमाल करके आप पेड वर्जन download कर सकते हो प्ले स्टोर से, वरना मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देता हूँ, आप वहाँ से भी download कर लीजिए, ठीक है। तो इस browser की खासियत ये है कि देखिए आप इस पर जो कुछ भी ओपन करोगे ना, बहुत fast ओपन होता है, ठीक है। तो आप एक बार ट्राई करके देखिए, मैं बोल रहा हूँ ना, आप बहुत fast महसूस करोगे। जैसे देखिए यहाँ फेसबुक है ना, मैं इसको टैप करता हूँ, टैप करते ही देखिए कितनी fast ओपन हो चुका है, ठीक है। इतना fast तो मेरे कंप्यूटर पर भी नहीं ओपन होगा ये, ठीक है। यही नहीं, देखिए मैं दूसरा भी आपको करके दिखाता हूँ। आप सोचते होंगे कि आ, ये कैचे में है इसलिए ये fast ओपन हो चुका है, ठीक है। जैसे देखिए मैं यहाँ ऑनलाइन गेम्स टाइप करता हूँ, ठीक है, तो देखिए कितना fast आ चुका है। तो मैं किसी भी एक साइट को प्रेस करता हूँ ना, तो वो साइट भी मेरे पास देखिए बहुत fast ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप ट्राई करके देखिए, आप ट्राई करके देखते ही देख देखने से आपको पता चल जाए। चलो ये तो हो गई एक यूज़ की बात। और एक यूज़ की बात देखिए, इसमें टैब्स मिलते हैं आपको। तरह एक browser पर देखिए यहाँ प्लेस का बटन है ना, इसको प्रेस करते ही आपको दूसरा टैब खुल जाएगा, आप दूसरे टैब पर भी काम कर सकते हो। ये हो गया दूसरा यूज़। और एक यूज़ क्या है, देखिए और एक यूज़, आप बैंड साइट को भी अपने मोबाइल पर आसानी से ओपन कर सकते हो बिना कोई वीपीएन सॉफ्टवेयर के। जैसे देखिए मैं यहाँ extra torrent site, famous site है ना, ठीक है, तो देखिए मैं इसको ओपन करता हूँ, एक्स्ट्रा टोरेंट्स, ठीक है, इसको सर्च कर लेता हूँ। तो पहली बात यह है बहुत fast आ चुका है। देखिए इसको टैप करता हूँ, टैप करने के बाद मैंने इस पर कौन सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया है, पर देखिए तब भी जाकर मेरे पास यहाँ एक्स्ट्रा टोरेंट का साइट कितनी fast ओपन हो चुका है, ठीक है। तो आप आसानी से इस तरह आ, साइट्स को ओपन कर सकते हो। ये हो गया आ, तीसरा, पहला तो fast, दूसरा हो गया मल्टी टैब, तीसरा हो गया बैंड साइट्स ओपन करना, और चौथा हो गया ऑनलाइन गेम्स खेलना। जैसे देखिए मैं यहाँ जाकर ऑनलाइन गेम्स टाइप करता हूँ, ठीक है, तो आप देखिए कंप्यूटर पे तो आसानी से खेल सकते हो क्योंकि आपके कंप्यूटर पे फ्लैश प्लेयर होता है, आप खेल सकते हो। पर देखिए आप दूसरे browser पर जाकर ऑनलाइन गेम्स टाइप करके देखिए, आपको गेम्स ओपन नहीं होंगे, क्योंकि देखिए वहाँ पर आपको फ्लैश प्लेयर नहीं मिलेगा, पर इस browser पर देखिए आपको फ्लैश प्लेयर उसमें आ जाएगा और आसानी से आप गेम खेल सकते हो। जैसे देखिए मैं यहाँ दूसरा एक किसी एक किसी एक साइट को टैप करके आपको दिखाता हूँ, तब जाकर आपको पता चलेगा। जैसे देखिए यहाँ फ्लैश गेम्स बहुत सारे ओपन हो चुके हैं और बहुत fast ओपन हो रहे हैं, ठीक है। तो देखिए मैं एक गेम को टैप करता हूँ, तो इस पर गेम कैसा खेल सकते हो आप, देखिए उसके लिए यहाँ आपको एक कीबोर्ड और माउस भी दिया जाता है। आप नीचे यहाँ देख सकते हो, जैसे दिखाता हूँ मैं आपको, किसी एक गेम को टैप करके ओपन करने के बाद आपको दिखाने से समझ आ जाएगा। देखिए यहाँ आपको प्लस और यहाँ कीबोर्ड का सिंबल और माउस का सिंबल भी शायद आप देख सकते हो या नहीं, मुझको नहीं पता, पर देखिए यहाँ तो आ, ये प्लस का बटन है ना, इसके ज़रिए आप आसानी से खेल सकते हो। जैसे देखिए मैं यहाँ स्टार्ट बटन पर टैप करता हूँ, टैप करते ही देखिए वो यहाँ आपको एक माउस का सिंबल आ रहा है एक्चुअली, ठीक है। तो यानी वो क्लिक है, ठीक है। तो आप इसको जूम भी करना चाहते हो तो जूम भी करके आसानी से आप पीसी पे जो कुछ भी ऑनलाइन गेम्स खेल सकते हो ना, वो आप अपने इस browser पर ही खेल सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको इस और कुछ डाउट्स हो तो इस browser के बारे में नीचे कमेंट में लिखिए और आप इस वीडियो को शेयर करिए, ठीक है। तब जाकर देखिए मुझको इंकरेजमेंट मिलेगा और भी मैं आपके साथ अच्छे अच्छे टिप्स को शेयर कर पाऊँगा। तो फ्रेंड्स थैंक यू.